किस तरीके से ये खबर चली कि Russia ने जंग के बीच में अपने दोस्त भारत से मदद मांगी, कुछ लिस्ट भेजी और कहा कि हमें ये चीज़ें चाहिए, हमें ये चीज़ें प्रोवाइड करवाइए। भारत ने भी इसको लेकर एक सकारात्मक जो है रवैया अपनाया और उसको जवाब भी दिया। लेकिन अब एक खबर निकलकर सामने आ रही है कि रूस के विदेश मंत्री ने एक बड़ा बयान दिया है और कहा है कि जितने भी नाटो देश हैं वो भारत पर दबाव बना रहे हैं और ये कह रहे हैं कि उसको रूस की मदद मदद नहीं करनी चाहिए या किस तरीके से रूस का साथ भी नहीं देना चाहिए। अब ये पूरी खबर क्या है, इसको जानने के लिए और अच्छे से समझने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं शेखर सर। सर बहुत स्वागत है।
धन्यवाद चेतन।
तो क्या कुछ जो Russia के विदेश मंत्री हैं उनकी तरफ से कहा गया है, ये पूरी खबर क्या है और क्या कुछ ये price cap जो शब्द बार बार बीच में आ रहा है इसके बारे में बताइए।
चेतन, जो डेवलपमेंट पिछले दो दिनों में हुई है बहुत ज़बरदस्त हुई है, खासतौर पर India और Russia के रिलेशन को लेकर, संबंधों को लेकर। Russia की तरफ से कहा गया कि हमें लिस्ट दीजिए, अपन पाँच सौ चीज़ें जो हैं ये अगर प्रोवाइड करा सकते हैं तो करवाइए। इसके जवाब में अभी थोड़ी देर पहले ही भारत सरकार की तरफ से बयान दिया गया है। यहाँ पर भारत सरकार ने ट्रिक करते हुए ये कहा है कि Russia ने हेल्प की जो बात आ रही थी वो हेल्प ना करके उसको ट्रेड कर दिया, तो मदद जो है वो संभवतः भेजी जाएगी। अब यहाँ से इस बात को मैं दोबारा इसलिए दोहरा रहा हूँ क्योंकि यहाँ से आपको India का इंटेंशन पता चलेगा कि India जो है इस पूरे खेल को किस मानसिकता के साथ लेकर जा रहा है। और इसी को लेकर जो है जो Russia के विदेश मंत्री हैं सर्गेई लावरोव, उनका बयान आया है। उन्होंने ये कहा है कि नाटो के जो देश हैं और अमेरिका है वो भारत पर दबाव बना रहा है कि वो उनके साथ मिलकर काम करे। उन्होंने बाकायदा ये आरोप लगाने के बाद में इस पूरी कहानी को अगर बहुत बहुत आसानी से समझना है तो आप ये समझिए कि Russia अमेरिका के साथ में डायरेक्ट वॉर तो नहीं है, लेकिन ये वॉर एक तरीके से अमेरिका और Russia के बीच ही है। यूक्रेन तो इसके बीच में एक छोटा सा फंसा हुआ देश है, क्योंकि उसमें अगर वो नाटो में शामिल होता है यूक्रेन तो बाद में Russia को लड़ाई लड़नी पड़ती, Russia ने वो लड़ाई पहले लड़ ली। अब अमेरिका के ऊपर दबाव ये है कि अपनी साख बचाने के लिए इस लड़ाई में चाहे अनचाहे उसको यूक्रेन का साथ देना है, खुलकर साथ देता है तो जंग जो है वो बड़े स्केल पर चली जाएगी, नहीं साथ देता है तो उसकी साख अमेरिका की है वो गिरती जाएगी। अब यहाँ पर रूस जो है उसके ऊपर अमेरिका के पास क्या हथियार बचते हैं। अमेरिका ने क्या किया, रूस के ऊपर तमाम सैंक्शंस लगाकर उसको परेशान करने की कोशिश की, आपकी इकॉनमी को हम तोड़ देंगे, आपको अंदर से इतना खोखला कर देंगे कि आप कुछ कर नहीं पाएंगे। लेकिन रूस के लिए यहाँ पर लाइफलाइन के तौर पर क्या चीज़ काम कर रही है, उसके लिए लाइफलाइन के तौर पर काम कर रहा है Russia का जो तेल है, Russia का जो ऑयल है वो उसके लिए लाइफलाइन की तरह काम कर रहा है। और इस लाइफलाइन में Russia के लिए जो कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रहा है वो भारत है, क्योंकि जो ऑयल Russia एक्सपोर्ट कर रहा है उसका मेजर पार्टनर जो है वो India है और India उस ऑयल को खरीद रहा है। इस खरीदारी के बीच में दो तर्क हैं। पहला तर्क ये है कि India ये कहता है कि हमें बहुत सस्ता तेल मिल रहा है तो यहाँ इंडियन मार्केट में और बाकी ग्लोबल जगहों पे बताने के लिए आसान है कि भाई सस्ता हमें जहाँ से मिलेगा हम वहीं से लेंगे।
दूसरी चीज़ ये है कि इस सस्ते तेल को खरीदने से Russia को ये फ़ायदा हो रहा है कि वो मैसिव क्वांटिटी में अपना ऑयल जो है वो सेल कर पा रहा है। अब पूरे विश्व के लिए या जो नाटो देश और अमेरिका हैं उनके लिए चिंता की बात ये हो गई है कि जो लाइफलाइन है, यानी कि जो भारत के थ्रू ये ऑयल की जो लाइफलाइन है उसको कैसे काटा जाए, क्योंकि भारत तो मेजर पार्टनर है ही ऑयल के मामले में, ऑयल इंपोर्ट करने के मामले में Russia से। उसके अलावा भी कई सारे छोटे छोटे देश हैं जो Russia से सपोर्ट ले रहे हैं इस तरह का। तो ऑयल एक्सपोर्ट जो है वो Russia के लिए एक अच्छा हेल्पफुल एक लाइफलाइन की तरह काम कर रहा है। अब अमेरिका या नाटो देश ये चाहते हैं कि इस लाइफलाइन को कट किया जाए, उसी के लिए लेकर आए हैं price cap का टर्म, क्योंकि तेल Russia से जो लोग खरीद रहे हैं वो इसलिए खरीद रहे हैं मोटे तौर पर क्योंकि उनको सस्ता मिल रहा है। तो बाज़ार का एक, एक बहुत ही सिंपल नियम है, जहाँ से सस्ती चीज़ मिलेगी बंदा वहीं से खरीदेगा। इसी को ब्लॉक करने के लिए अब अमेरिका, पश्चिमी देश जो हैं और जो नाटो के देश हैं वो सब मिलकर एक price cap लेकर आए हैं। वो ये चाहते हैं कि जो भी तेल जो है बेचा जा रहा है रूस की तरफ से, तो वो रूस का नाम नाम ना लेके वो मतलब एक जनरल टर्म्स में एक नॉर्म बनाना चाहते हैं, एक रूल बनाना चाहते हैं कि तेल की कीमत पर एक कैप फिक्स किया जाए कि इतने से सस्ता नहीं बेचा जाएगा। तो जब इतने से सस्ता नहीं बेचा जाएगा तो जो लाइफलाइन Russia की चल रही है उसको होल्ड करने में कहीं ना कहीं अमेरिका को कामयाबी मिल सकती है। और इसी को देखते हुए भारत पर दबाव, अब जाहिर सी बात है अगर भारत वहाँ से मैसिव क्वांटिटी में ऑयल इंपोर्ट कर रहा है वहाँ से और price cap अगर लगता है तो उसका सीधा असर भारत पे होगा। ये कहीं ना कहीं दबाव ये है कि भारत पर भी इनडायरेक्टली कि ये जो भी यहाँ पर चल रहा है उस चीज़ को किस तरीके से आ, आ, कम किया जा सके ताकि उसका जो प्रभाव है, यानी कि जो भी सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं उनका जो प्रभाव है वो Russia पर ज़्यादा से ज़्यादा हो।
ठीक है, Russia के जो विदेश मंत्री हैं उनकी तरफ से जो बात कही गई है इसको भारत कैसे टैकल कर रहा है? मतलब भारत, क्योंकि बताया जा रहा है कि नाटो देश जो है वो भारत पर दबाव बना रहे हैं, तो भारत की तरफ से कैसे इस मदद टर्म को लिया जा रहा है और कैसे उस क्या बात भारत की तरफ से की गई है?
अभी थोड़ी देर पहले जवाब पूछा गया, यूनाइटेड नेशंस में इस चीज़ को लेकर चल रहा है। यूनाइटेड नेशन की जो अध्यक्षता उसमें वहाँ पर जो भारत की परमानेंट वो हैं राजदूत हैं, उनका नाम है रुचिरा कंबोज। रुचिरा कंबोज से इसी सिलसिले में सवाल पूछा गया कि जो Russia की तरफ से स्टेटमेंट आया है कि इस तरह से नाटो देश की तरफ से इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जा रही, तो इस पर जो कहा है उन्होंने वो शब्दशः जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कई बार, क्योंकि अपने शब्दों में आप बोलते हैं तो इंटरनेशनल लेवल पर जो स्टेटमेंट्स होते हैं वो उनके शब्दों में ही अगर सुना जाए तो कई बार बात बिल्कुल क्लियर रहती है। तो वो मैं पढ़ के बताना चाहूँगा आपको। रुचिरा कंबोज ने ये कहा है यूनाइटेड नेशंस में इस सवाल के जवाब में कि अपने दम पर भारत जो है वो खड़ा हुआ है और गौरवान्वित है और कोई भी भारत पर दबाव नहीं डाल सकता। साफ तौर पर उन्होंने ये कहा है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि भारत एक बहुआयामी स्वतंत्र नीति है भारत की, रूस के साथ हमारे महत्वपूर्ण संबंध है। गौर करने वाली बात है यहाँ पर अमेरिका और Russia दोनों के बारे में बात कर रहा है भारत। यहाँ पर रूस के साथ हमारे महत्वपूर्ण संबंध है और जहाँ तक अमेरिका के साथ संबंधों की बात है ये एक व्यापारिक व्यापक रणनीतिक साझेदारी है।
जो कभी भी इतनी मजबूत नहीं थी। यानी कि यहाँ भारत साफ कर रहा है कि Russia is more important than America. तो ये बड़ी चीज़ है यहाँ पर। उसके अलावा एक और जो बयान में कहा गया है भारत की तरफ से यूनाइटेड नेशन, वो ये है कि हम शुरू से ही बहुत स्पष्ट रहे हैं, हमने एक स्वर में शांति की बात की है, हम कूटनीति और संवाद के पक्षधर हैं। इसके लिए हमारे प्रधानमंत्री और हमारे जो विदेश मंत्री हैं मोदी और जयशंकर, दोनों पक्षों से, अमेरिका और Russia दोनों पक्षों से और यूक्रेन से भी वो बात कर चुके हैं। और भारत उन देशों में शामिल है जो शांति के बारे में खुलकर बात कर रहा है, और भारत उन देशों में भी शामिल है जो कुछ चुनिंदा देश हैं, जो अमेरिका, Russia, यूक्रेन, यानी कि जो भी लोग इन्वॉल्व हैं इस पूरी फाइट में, उनसे बात कर सकता है। यानी कि ऐसे बहुत देश नहीं है जो दोनों से बात कर रहे हैं, या तो सम, और संवाद की स्थिति या ब्रिज की स्थिति जब तक अगर अगर वो ब्रेक हो गई तो स्थिति जो है वो और ज़्यादा विध्वंसक हो सकती है। तो भारत उन कम देशों में, उन चुनिंदा देशों में से एक है जो दोनों पार्टनर से बात कर रहा है। यहाँ पर युद्ध को अगर खत्म करवा सकता है कोई, युद्ध अगर रुक सकता है, तो वो मोटे तौर पर भारत ही है।
हाँ, तो ये बात जिस तरीके से सामने आई, और अगर हम पाकिस्तान की भी इसमें बात करें, किस तरीके से पाकिस्तान को भी रूस ने तगड़ा झटका दिया और कहा कि हम तुम्हें तेल नहीं दे सकते, चाहे वो डिस्काउंट पे ही सही हो, क्योंकि पाकिस्तान ने ये मांग की थी कि 30 से 40 प्रतिशत डिस्काउंट पे हमें तेल दे दिया जाए। हालांकि जिस तरीके से भारत ने उस मदद टर्म को ट्रेड में तब्दील करके दिखा दिया और अपनी दोस्ती निभाई भी और साथ ही साथ सबके सामने चीज़ें भी सही रखी, इस तरीके से पाकिस्तान को भी लताड़ लगाकर भगाकर Russia ने भी जाहिर कर दिया और भारत का कद और ऊंचा कर दिया अपने सबके सामने कि किस तरीके से भारत को तो हम देख रहे हैं, भारत हमारा दोस्त है, लेकिन तुम्हारे लिए हमारे पास जगह नहीं है।
जाहिर सी बात है, Russia ने खुलकर जिस तरीके से पाकिस्तान की उस रिक्वेस्ट को खारिज कर दिया, पाकिस्तान के इंटरनल पॉलिटिक्स में भी बात आती थी कि भारत की तरह ही आ, हमें भी Russia से उस तरीके से तेल खरीदना चाहिए, लेकिन शायद पाकिस्तान जो है, ये शब्द यहाँ पर बहुत सही होगा यूज़ करने के लिए, अपनी जो हैसियत है, अपनी जो औकात है, वो भारत के साथ कंपेयर करके शायद बहुत बड़ी गलती करता है। और इसी वजह से रूस ने साफ कर दिया कि जो रिश्ते भारत के साथ हैं वो पाकिस्तान के साथ नहीं हो सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान जिस तरीके का स्टेट है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में पाकिस्तान की जिस तरीके की इमेज है वो ट्रस्टवर्दी नहीं है। अगर कोई देश उसके साथ खड़ा भी है, अमेरिका अगर खड़ा भी है, तो अमेरिका भी ये जानता है इस बात को कि ओसामा बिन लादेन उसके ही पिछवाड़े में मिला था। तो पाकिस्तान कहीं से भी ट्रस्टवर्दी कंट्री नहीं, इसीलिए उसके साथ कोई, ठीक है, उसकी ज़मीन का इस्तेमाल करने के लिए किसी युद्ध में या किसी और तरीके से तो तो ठीक है, उससे आदमी रिलेशन बना सकता है, लेकिन पाकिस्तान के साथ रिलेशन रखने से फ़ायदा कम और घाटा ज़्यादा है, क्योंकि आपको उसमें लोन देने के अलावा कुछ वहाँ है नहीं। तो उस हिसाब से भी देखें तो Russia ने साफ कर दिया है क्योंकि जो India के साथ डीलिंग चल रही है वो पाकिस्तान के साथ नहीं हो सकती। और वैसे भी जो पाकिस्तान के हाल फिलहाल के दिनों में एक खबर आई थी, अगर आपको याद होगा तो चेतन, कि पाकिस्तान के ऊपर रूस की तरफ से आरोप लगाए गए थे कि पाकिस्तान जो है वो यूक्रेन को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है वो बेचने वाला है। और इन आरोपों के पीछे के आधार को हम देखें या फिर उस बात को और गंभीरता से समझें तो हम ये देखें कि पाकिस्तान पर यह भी आरोप है कि जिस नॉर्थ कोरिया को कि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की हमेशा खबरें आती हैं कि आज न्यूक्लियर यहाँ पर एक और मिसाइल का परीक्षण किया, एक और मिसाइल का परीक्षण किया। नॉर्थ कोरिया जो कि बहुत ही अनस्टेबल है और वहाँ पर जो है डिक्टेटरशिप है, वो कब क्या करेगा किसी को नहीं पता। उसके पास भी जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है, परमाणु शक्ति जो वो बना या परमाणु तकनीक जो उसके पास पहुंची, उसमें ये कहा जाता है कि पाकिस्तान ने ही वो तकनीक उसको बेची थी। तो पाकिस्तान अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी कर सकता है, उसको विश्व शांति, वैश्विक शांति, इन सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं, उसको बस अपना उसका चलना चाहिए। इस लिहाज से भी देखें तो इसमें Russia ने ये आरोप लगाया था, जो बात रह गई उसमें आरोप ये लगाया Russia ने कि यूक्रेन के अधिकारी और पाकिस्तान के अधिकारी जो हैं एक दूसरे के देश में गए थे इस बात को लेकर कि जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है वो पाकिस्तान जो है यूक्रेन को बेच सकता है या बेचने की प्रोसेस में है। तो वो चिंता एक बार Russia की तरफ से जताई गई थी और Russia के मन में ये बात कहीं ना कहीं है कि ये ऐसा देश है जिस पर विश्वास नहीं कर सकते, लेकिन भारत का जो कद है वो तो अलग है ही अभी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अब पाकिस्तान की क्या ही बात करें, क्योंकि जो देश गधे और भैंस बेचकर अपना देश चला रहा हो और उसके हुक्मरान अरब देशों के सामने कटोरा लेकर खड़े हों, उसकी क्या ही बात की जा सकती है और उसका क्या ही मुकाबला हमारे देश भारत के साथ हो सकता है। खैर, अब जो खबर ये है कि किस तरीके से भारत ने उस डील को मदद ना लेकर उसको ट्रेड बता दिया और किस तरीके से अपनी दोस्ती भी निभाई और सभी के सामने सही भी बने रहे, ये बात निकलकर सामने आई रही। हालांकि जिस तरीके से विदेश मंत्री जो रूस के हैं उन्होंने ये बात बताई थी कि नाटो देश लगातार भारत पर दबाव बना रहे हैं, लेकिन अब भारत जो है वो हमेशा दोस्ती निभाता है और साथ ही साथ इस जंग में भी हमेशा से अपील करता रहा है कि किसी की भी जंग से कोई भलाई नहीं है, जंग नहीं होनी चाहिए।